हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. ये है दोस्तों UP Lekhpal परीक्षा का पेपर जो आज 31 जुलाई को हुआ है। बहुत सारे छात्रों का एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा हुआ है और वो अपने पेपर से संतुष्ट भी हैं। वहीं कुछ छात्रों का पेपर ख़राब भी हो गया है, तो आपको भी अभी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप उन ढाई लाख छात्रों में शॉर्टलिस्टेड हुए थे और ये ही एक बड़ी बात है। अब अंतिम 8000 में शामिल होना है नौकरी पाने के लिए। ये दोस्तों कोई आखिरी परीक्षा नहीं है। यदि आपका इस बार का Lekhpal रुक जाता है किसी भी कारण से तो PET 2022 के लिए मुझे लगता है आपने आवेदन कर ही दिया होगा, उसके लिए भी आज लास्ट डेट है। तो आने वाले समय में और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने होंगी। बात करें इस पेपर की तो पेपर दोस्तों ठीक आया था और Lekhpal में 100 क्वेश्चन आते हैं, आपको पता ही है, 4 सेक्शन है 25-25 क्वेश्चन के। तो यहाँ पर पेपर ठीक ठाक था, इसे हम ना बहुत आसान कह सकते हैं ना बहुत कठिन कह सकते हैं। घर पे आने के बाद सभी पेपर आसान ही लगते हैं। मेन पेपर के साथ जो संघर्ष होता है एग्जामिनेशन हॉल में वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। हिंदी ठीक आई थी, जैसा आता है वैसा ही आया था। मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में दोस्तों जो बिल्कुल मैथ के सवाल हैं वही सारी चीज़ें आई थी, ग्राफ वगैरह आया था और जो मैथ के बेसिक क्वेश्चन हैं वो सब देखने को मिले थे। द्विघात समीकरण का सवाल था, एलसीएम एचसीएफ, तो ये सारी चीज़ें आई थी। तो ऐसा नहीं है कि जो नॉर्मली मैथ देख रहा था उनका यहाँ पर अच्छा हुआ होगा पेपर। जो लोग मैथ लगाते हैं, जो मैथ बैकग्राउंड से हैं, उनके लिए तो ये पेपर काफ़ी अच्छा था। बाकी जिन्होंने UPSSSC के प्रीवियस पेपर्स को देखा होगा, प्रैक्टिस किया होगा, उनका भी ठीक ठाक एग्ज़ाम निकला है। वहीं पर जीके की बात करें, जीके बिल्कुल ठीक था। यहीं पर बहुत सारे छात्र शॉर्ट फॉर्म को लेकर परेशान हुए क्योंकि इसको लेकर बहुत सारे सवालों में क्लियरिटी नहीं थी। जिनको शॉर्ट फॉर्म उसका पता था वही सवालों को कर पाए होंगे। और आपका पेपर कैसा हुआ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। ये पेपर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जल्दी से जाइए ज्वाइन कर लीजिए और इसे डाउनलोड कर लीजिए। यदि आपने पेपर नहीं दिया है तो भी आपको ये पेपर आराम से मिल जाएगा। PET 2022 वाले भी इस पेपर को एक बार ज़रूर देख लें, आपको भी काफ़ी ज़्यादा आइडिया मिल जाएगा। ग्रामीण परिवेश अभ्यर्थियों ने बताया काफ़ी टेढ़ा था और उसे कठिन भी कहा जाएगा और वो चीज़ आप पेपर में देख सकते हैं। बात करें cutoff की, बहुत सारे छात्र cutoff को लेकर परेशान हैं। तो दोस्तों मुझे जो लगता है, मेरा जो अनुमान है, 80 प्लस यदि आपके स्कोर बन रहे हैं तो आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि इसी के आसपास cutoff जाने वाला है। बाकी जो रिजर्व कैटेगरी के छात्र हैं उनका और भी कम जा सकता है, लेकिन मैं एक एवरेज बात करूं नॉर्मल, तो 80 के आसपास नंबर जिनके हैं वो मेरे हिसाब से सेफ जोन में हैं। बाकी लोग पचासी, नब्बे, पंचानवे भी बता रहे हैं, कुछ लोग पंचानवे प्लस भी बता रहे हैं, उन्हें आप बताने दीजिए। ऐसा नहीं होता है कि पंचानवे प्लस Cutoff चला जाएगा। आठ हज़ार जहां पर सीटें हैं, ढाई लाख को ही फाइनली शॉर्ट लिस्ट किया गया था, इसे भी हमें ध्यान रखना है। पेट में भी लोग बता रहे थे अस्सी, पचासी, नब्बे, पंचानवे, लेकिन आपको पता ही है पेट का Cutoff कितना गया था Lekhpal के लिए। तो बहुत ज़्यादा Cutoff नहीं जाएगा क्योंकि मैथ ठीक ठाक था, कुछ छात्रों का जीके अच्छा है तो मैथ्स में वो कमज़ोर हैं, मैथ्स उनका बैकग्राउंड नहीं है, कुछ लोगों की हिंदी वीक है। तो ऐसे करके जब सब कुछ मिलाया जाता है तो कुछ ना कुछ छात्रों का वीक पॉइंट बन जाता है। जिनका सब स्ट्रांग होगा, जो बहुत अच्छे होंगे हर फील्ड में, हो सकता है उनका नब्बे बना हो या पंचानवे भी बना हो, लेकिन ऐसे छात्रों की संख्या सीमित होती है। आठ हज़ार सीटों में मान लीजिए एक हज़ार भी बच्चे हैं जो पंचानवे के आसपास हैं, लेकिन जो बचे हुए बच्चे हैं जो छः सात हज़ार होंगे जो फाइनली सेलेक्ट होंगे, वो सब नब्बे पंचानवे वाले नहीं होंगे, वो उसके नीचे होंगे। और जो आज बता रहा है कि मेरे नब्बे क्वेश्चन सही हैं, यानी कि ये सौ में सौ करके आए थे, तभी आज ये बता रहे हैं कि इनका नब्बे नंबर सही है। तो दस क्वेश्चन यहाँ पर इनका गलत हुआ, ढाई नंबर कम हुए। और ये जो नब्बे आज बता रहे हैं ये दो चार दिन में और कम होगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमें लगती हैं एग्जामिनेशन हॉल में कि ठीक है, लेकिन बाद में पता चलता है कि यहाँ पर गलती हो गई, वहाँ पर गलती हो गई, यहाँ पर कन्फ्यूज़न हो गया। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि बहुत ही जल्द Answer Key भी Lekhpal की जारी होने जा रही है, तो आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा Answer Key के लिए। result भी उसके बाद घोषित किया जाना है। Lekhpal भर्ती की जो प्रक्रिया है वो जल्दी ही पूरी की जाएगी। तो मेरे अकॉर्डिंग तो यही है। बाकी आप ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, और फाइनली आप नंबर बताइएगा, इतने नंबर हमारे बन रहे हैं, क्योंकि one by four negative marking भी है, तो नेगेटिव मार्किंग का भी प्रभाव पड़ेगा परीक्षा में। तो अपनी कैटेगरी और टोटल नंबर ज़रूर लिखें ताकि एक क्लियर आइडिया लगाया जा सके कि कहाँ तक इसका Cutoff जा सकता है। बाकी वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। Thanks for watching.